Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज इस नए साल की एक वीडियो में हम एक नई वीडियो के साथ में शुरुआत करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सबका नया साल, जिनकी विदेश आइटनरी थी या जिनकी इंडियन आइटनरी थी, बहुत अच्छा गया होगा। तो नए साल की पहली वीडियो के साथ में शुरुआत करते हैं। हम एक पॉजिटिव न्यूज़ से शुरुआत करते हैं। मतलब ये है तो वीज़ा जो इशू हुआ था पिछले महीने की बीस बाईस तारीख को हुआ था, लेकिन हम क्यों डिस्कस करेंगे वो भी मैं आपको उसका एक वजह बताता हूँ। और उसके अलावा एक दो पॉइंट्स पे बात करेंगे कि अभी अगर प्रोफाइल करनी है तो कौन से महीने की करनी चाहिए और ए, मतलब किस कंट्री में करनी चाहिए। ये दो तीन चीज़ों पे हम बात करेंगे। उससे पहले हम बात करते हैं ये जो वीज़ा इशू हुआ है उसके ऊपर। ये प्रोफाइल है गुजरात की, पति पत्नी की प्रोफाइल है, हस्बैंड वाइफ की। तो इन्होंने अप्लाई किया था वीज़ा और एक दो दिन में ही इनको वीज़ा जो है वो रिसीव्ड हो गया था पिछले महीने में ही, फ्रांस से, मुंबई से। इनकी जो प्रोफाइल है थोड़ी बहुत इनके पास में ट्रैवल हिस्ट्री है और जो बैलेंस था वो कुछ बहुत खास नहीं था, पाँच के आसपास में इनके पास सेविंग में बैलेंस था। हस्बैंड ही जो है वो वाइफ को स्पॉन्सर कर रहे हैं, तो जो प्रोफाइल थी वो केवल हस्बैंड साइड से थी। तो उनकी प्रोफाइल क्या है, चार पाँच लाख रुपए उनके अकाउंट में था, थोड़ी बहुत ट्रैवल हिस्ट्री थी और ये जो प्रोफाइल है इनकी, ये फार्मिंग करते हैं, फार्मिंग प्रोफाइल है। तो फार्मिंग प्रोफाइल पे बहुत सारे लोग, मतलब बहुत सारे लोगों को ये क्वेश्चंस होते हैं कि फार्मिंग प्रोफाइल पे भी क्या वीज़ास हो सक हो सकते हैं या हो जाते हैं। तो बिल्कुल होते हैं। मैं इसका थोड़ा सा ना पॉजिटिव व्यू भी आपको दिखाता हूँ कि फार्मिंग प्रोफाइल, मतलब बहुत सारे लोग जो हैं पंजाब साइड, हरियाणा साइड में इसको नेगेटिव मानते हैं कि फार्मिंग प्रोफाइल पे वीज़ा नहीं होता है और अपनी प्रोफाइल वो बिजनेस प्रोफाइल या एम्प्लॉयड प्रोफाइल, फेक प्रोफाइल बना के बहुत लोग शो करते हैं। वो अपनी रियल प्रोफाइल को रियल प्रोफाइल बना के नहीं रिप्रेजेंट करते हैं, तो उससे उनको बहुत सारे जो घाटे हैं वो होते हैं, क्योंकि एक जेन्युइन प्रोफाइल और एक मेक की हुई में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। एक बनाई हुई प्रोफाइल और एक जेन्युइन प्रोफाइल में अंतर जो है वो साफ दिखता है स्टेटमेंट वगैरह या डॉक्यूमेंट्स वगैरह में, क्योंकि जो मेक की हुई होगी उसमें डॉक्यूमेंट सारे नए होंगे, स्टेटमेंट जो होगी वो बड़ी ही जेन्युइन तरीके से नहीं दिख रही। जिनकी प्रोफाइल जो है वो फार्मिंग प्रोफाइल है, उनको बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हम बहुत बार देख चुके हैं कि पंजाब हरियाणा से फार्मिंग प्रोफाइल पे वीज़ास जो हैं वो आते हैं, ऑल ओवर इंडिया से देखते हैं कि बहुत बार ऐसी प्रोफाइल पे इन पॉजिटिव चीज़ ये रहती है कि आपको फार्मिंग में ना बहुत कम डॉक्यूमेंट्स जो है वो दिखाने पड़ते हैं। टैक्स आपको ज़रूरी नहीं है कि आप टैक्स पेड ही करें। बहुत जगहों पे फार्मिंग के लिए जो टैक्स पे छूट दी हुई है गवर्नमेंट ने कि फार्मिंग पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, तो बहुत सारे एडवांटेज मिलते हैं अगर आप फार्मिंग प्रोफाइल को दिखाना चाहते हैं। जस्ट लाइक एम्प्लॉयड, एम्प्लॉयड को जैसे एक एनओसी, सैलरी स्लिप और स्टेटमेंट ही दिखानी होती है, और एक अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ में जाना पड़ता है अपने बिजनेस को वेल सेटल दिखाने के लिए। तो अगर आप फार्मिंग या एम्प्लॉयड प्रोफाइल हैं तो आप मतलब बहुत ज़्यादा चिंता करने की कोशिश ज़रूरत नहीं है। आ, आपके पास में बहुत अच्छे रीजंस होते हैं और एम्बेसीज या कौंसलर जो है इनको बहुत अच्छे रीजंस मानता भी है, क्योंकि उनके कंट्रीज़ में भी फार्मिंग हो रही है। तो ऐसा कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि अगर मेरी फार्मिंग प्रोफाइल है तो मैं उसको अलग तरीके से तैयार करूं, क्योंकि मेरे पास में बहुत सारी ऐसी कॉल्स या मैसेजेस आते हैं कि मैं फार्मिंग करता हूं लेकिन मैंने अपनी प्रोफाइल जो है वो एम्प्लॉयड या सेल्फ एम्प्लॉयड के वे से तैयार की है। और दूसरा ये कि इस समय अगर France visa आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो मैं तो बिल्कुल कहूँगा कि अगर आप फ्रांस को इस समय ड्रॉप कर दो अपने माइंड से एक महीने या दो महीने के लिए, जब तक वहाँ पे पॉजिटिव केसेस बहुत आ रहे हैं, दो लाख एक लाख रोज़ के आ रहे हैं फ्रांस में। आप अपनी आइटनरी को बनाना ही चाह रहे हैं तो आप स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, स्पेन इन कंट्रीज़ के साथ में बना सकते हैं। और बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो इस समय आ, अपने अपॉइंटमेंट्स दे रही हैं और आप वहाँ वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। ये कोई श्योरिटी नहीं है कि कहाँ से वीज़ा आएगा, किसका वीज़ा रेशियो है, कोई नहीं बता सकता। कोई भी यूट्यूबर, कोई भी कंसल्टेंट, कोई भी नहीं बता सकता कि आपको, आप इस समय जो है बहुत सारे लोगों का रहता है कि वीज़ा रेशियो किस कंट्री का अच्छा है, तो मैं आपको बता दूं कि कोई नहीं बता सकता। आपने ये देखा कि वीज़ा आने को जो है वो फ्रांस से भी आ गया, फ्रांस, जबकि फ्रांस में बहुत सारे केसेस हो रहे हैं और फ्रांस में, मुंबई में बहुत सारे फ्रांस के वीज़ा जो हैं वो अप्रूव्ड भी हो रहे हैं रोज़। तो ऐसा नहीं है कि फ्रांस से वीज़ा नहीं आएंगे, लेकिन अगर आप ट्रैवलिंग करने के लिए जा रहे हैं, आप एज अ टूरिस्ट जा रहे हैं, तो अगर आप फ्रांस को, फ्रांस के आइडिया को अगर ड्रॉप कर सकते हैं कुछ दिनों के लिए तो ये अच्छा होगा। होने को तो आप अभी लगाओ और आपका France visa जो है वो अप्रूव्ड हो सकता है। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर आपको अपनी प्रोफाइल जो है वो डिस्कस करनी है या अपनी प्रोफाइल करवानी है तो आप मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके मैसेजेस या कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।